नमस्कार, आप देख रहे हैं Zee Business की महा कवरेज बजट 2021 ग्रोथ की वैक्सीन। आपसे मुखातिब हूं मैं प्रशांत पांडे। वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने आम बजट पेश कर दिया और बजट पर तो बाजार मानो सातवें आसमान पर पहुंच गया। और ऐसा बहुत कम होता है कि बजट पर बाजार का सेक्टर झूमे। बहुत सारी खबरें हैं जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे, लेकिन इस वक्त बेहद खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं और Zee Business के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंघवी तैयार हैं उस खास मेहमान के साथ। Over to you Anil sir.
शुक्रिया प्रशांत। और हमारे साथ हैं इस वक्त देश के सबसे बड़े और दिग्गज bank State Bank of India यानी कि SBI के चेयरमैन dinesh khara साहब। dinesh khara साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका Zee Business पर। वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और सबसे पहले शुरुआत इसी बात से करना चाहता हूं, Banking Sector के लिए और देश की इकोनॉमी के लिए इस बजट को कैसे देखते हैं आप?
अ, मेरे विचार में ये एक बहुत अच्छा बजट है जिसके माध्यम से बैंक, अ, एक पूरे देश की इकोनॉमी को काफ़ी अच्छा प्रोत्साहन मिलेगा। और जहाँ तक इन्वेस्टमेंट का सवाल है उसमें बहुत सा, अ, अ, कुछ दिया गया है इस, इस बजट के माध्यम से। अ, ये एक बहुत ही एनकरेजिंग बजट है जिसके माध्यम से एक बहुत अच्छा वातावरण भी क्रिएट किया जा रहा है जिसमें कि इन्वेस्टमेंट भी अच्छी होंगी। और साथ ही साथ बैंकों को जो कैपिटलाइजेशन की बात की गई है वो भी बहुत अच्छी एक विषय है। और जो एक एआरसी और, और एएमसी का जो एक स्ट्रक्चर भी स-, भी सजेस्ट किया गया है वो भी बहुत अच्छा एक डिसीजन है जो कि इस बजट के माध्यम से कन्वे किया गया है।
देश में अगर ग्रोथ की बात और किसी तरह के बड़े सुधारों की बात हो तो उसमें SBI का रोल हमेशा से अहमियत वाला रहता है। एक जो खास बात वित्त मंत्री ने भाषण की शुरुआत में कहा कि डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस बनाई जाएगी, क्या आप किसी तरह से SBI का रोल देखते हैं इस तरह के इंस्टीट्यूशन में? क्या आप एक बड़े लेंडर के तौर पर हो सकते हैं इसमें शामिल सर?
देखिए, ये जो इंस्टीट्यूशन है ये तो एक इंडिपेंडेंट एंटिटी क्रिएट होगी जो कि डेवलपमेंटल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होगी जिसमें कि फंड रेजिंग की जाएगी या तो लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स के माध्यम से। और, अ, अभी उसके जो डिटेल्स अभी कुछ मालूम नहीं है, तो इस विषय में मेरा इस स्टेज पर कुछ कह पाना संभव होगा नहीं।
बात है। आ, सर, वित्त मंत्री जी ने यह भी इशारा किया कि दो और सरकारी बैंक ऐसे हैं जो प्राइवेटाइज किए जा सकते हैं। एक प्राइवेट बैंक्स में भी उसको उबारने में SBI ने बड़ा योगदान दिया है। क्या आपको कहीं कोई SBI का रोल इस तरह से जो सरकारी बैंक है उन्हें प्राइवेटाइज किया जाए उसमें रोल नजर आता है क्या? इस तरह का हो सकता है कुछ?
मेरे को तो ऐसा कुछ नहीं लग रहा है क्योंकि हम लोगों का मार्केट शेयर ऑलरेडी तेईस परसेंट है, तो शायद उस तरह से शायद ये कोई एक आ, मेरे को लगता है कि हम ऑर्गेनिक रूप से ही अच्छा ग्रो कर सकते हैं। मेरे को ऐसा कुछ इसमें विशेष कोई opportunity State Bank of India के लिए नहीं दिखाई देती।
ठीक बात है। बैड बैंक का इरादा है सरकार का बनाने का, आ, ये आ, आइडिया आपको किस तरह से नजर आ रहा है, किस तरह से ये काम कर सकता है और आ, सरकारी बैंकों के लिए किस तरह से ये बड़ा फायदेमंद होगा?
ऐसा है कि इसमें एआरसी के साथ साथ एएमसी की बात भी की गई है। एआरसी में नॉर्मली पहले भी हम लोग जो है एसेट्स बेचा करते थे एआरसीज को, लेकिन चूंकि उसके साथ में कोई एएमसी का कॉन्सेप्ट जो है इंस्टीट्यूशनलाइज नहीं था, तो इस कारण से उन असेट्स की वैल्यू क्रिएशन जो थी वो नहीं हो पाती थी। अब लेकिन इसमें एआरसी के साथ में एएमसी के आने से जो भी असेट्स एआरसी परचेस करेंगी उनको जो है उनके ऊपर काम कर कर उसमें वैल्यू एडिशन हो सकता है और उस वैल्यू एडिशन का बेनिफिट जो है बैंकों को मिल सकता है। कारण कि जो 15 परसेंट कैश होगा और 85 परसेंट जो सिक्योरिटी रिसीट्स होंगी, सिक्योरिटी रिसीट्स की जो वैल्यू है वो अंडरलाइंग असेट्स के ऊपर डिपेंड करती है और अगर वैल्यू क्रिएशन अगर कोई एआरसी करती है तो उसका बेनिफिट जो जो भी जो एसआर होल्ड करता है उसको मिलता है। तो I think इस तरह से ये एक बहुत अच्छा डिसीजन है जिसमें कि बैंक्स जो अपना अपने असेट्स को बेचकर अपनी जो कैपेबिलिटी है फॉर फर्दर लेंडिंग वो भी इम्प्रूव हो सकती है और साथ ही साथ जो है जब भी वो असेट में कोई वैल्यू क्रिएशन के बाद उसको जो है सेल किया जाता है तो उस वैल्यू क्रिएशन का बेनिफिट भी जो है बैंक्स को मिल पाएगा।
बिल्कुल। चूंकि सर वित्त मंत्री ने एक बोल्ड स्टेप लेते हुए वित्तीय घाटे को इस बार साढ़े नौ परसेंट रखा है, अगले साल के लिए सिक्स पॉइंट एट परसेंट रखा है, लेकिन जाहिर सी बात है कि बॉन्ड मार्केट का रिएक्शन इस पर थोड़ा नेगेटिव आना था। आपका SBI का बड़ा बॉन्ड पोर्टफोलियो है, कैसे देख रहे हैं आप इसको, इस डेवलपमेंट को जो वित्तीय घाटा सिक्स पॉइंट एट परसेंट रहेगा वित्त वर्ष 2022 में?
अभी देखते हैं कि मार्केट कैसे स्टेबल करती है, उसके बाद इसके ऊपर जो है कुछ विचार विमर्श करेंगे, क्योंकि अभी तो ये तो इमीडिएट एक नी जर्क रिएक्शन भी हो सकता है, लेकिन जैसे जैसे मार्केट जो है इसको इंटरनलाइज करेगी तो शायद एक एक बेटर रिएक्शन आएगा इसमें, तो हम लोग उसका इंतजार करेंगे।
खारा साहब, बैंक्स के पास इस वक्त लिक्विडिटी भरपूर है, पैसा भी काफ़ी है, आ, लेकिन उतने कॉर्पोरेट्स पैसा उधार लेने के लिए आ नहीं रहे हैं। क्या आपको लगता है कि इस बजट के बाद क्रेडिट ग्रोथ बढ़ने की संभावना होगी? इकोनॉमी किस तरह से आगे इस बजट के बाद पिकअप करेगी, उसके बारे में एक अंदाजा दें।
आ, मेरे को आशा है कि जैसा इस बजट में इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर फोकस किया गया है, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर में इस तरह की ग्रोथ आएगी तो सारी कोर सेक्टर में भी ग्रोथ आएगी और कोर सेक्टर की ग्रोथ के कारण जो है पूरी इकोनॉमी ऊपर की तरफ उठेगी। तो उस कारण से जो है कॉर्पोरेट सेक्टर और एमएसएमई में भी जो है मेरे को आशा है कि आ, आ, हम लोगों को क्रेडिट ग्रोथ देखने का अवसर मिलेगा। और वैसे भी जैसा अगले साल के लिए जो ग्रोथ प्रोजेक्शंस बताई गई हैं वो तकरीबन 11 परसेंट के करीब जो है ग्रोथ प्रोजेक्शंस हैं और 11 परसेंट की ग्रोथ को सपोर्ट करने के लिए बैंक का क्रेडिट तो बेहतर होना ही चाहिए।
बिल्कुल, तो SBI तैयार है बड़ी तेज ग्रोथ जो आने वाले समय में इकोनॉमी में होने वाली है उसके लिए, और इस बजट के बाद इकोनॉमी को एक तेज रफ्तार मिलेगी, ये भी मानना है दिनेश कुमार खारा साहब का। सर बहुत बहुत धन्यवाद Zee Business के लिए वक्त निकालने के लिए, और बजट के दिन, इस बिजी दिन आपने वक्त निकाला और हमारे दर्शकों से बात की। तो SBI के चेयरमैन दिनेश कुमार खारा साहब ये कहते हैं कि इस बजट से ग्रोथ को रफ्तार मिलेगी, तो ये है उनका मानना है। प्रशांत।
बिल्कुल, तो SBI chairman Dinesh Kumar Khara के साथ आप ये खास बातचीत देख रहे थे।